हाय एवरीवन, मैं हूं Dhananjay. एक वीक में कम से कम एक आर्टिकल तो हमें मिल ही जाता है जिस आर्टिकल को पढ़कर हम डेफिनेटली ये कह सकते हैं कि यूएस से बड़ा ह्यूमन राइट्स का वायलेटर और हिपोक्रेट देश कोई दूसरा हो ही नहीं सकता। जैसा कि हम सभी को पता है कि इसराइल और हमास के बीच में कॉन्फ्लिक्ट चल रहा, जिस कॉन्फ्लिक्ट में चाहे कॉमन सिविलियंस गजा के हो या इसराइल के, सबसे अधिक सफरिंग इन्हीं लोगों को हो रहा। इसी बीच पिछले महीने internationalcriminalcourt ने नेतन्याहू के खिलाफ अरेस्ट वारंट इशू किया था और जैसे ही आईसीसी इस अरेस्ट वारंट को इशू करता है वैसे ही यूएस सबसे पहला देश रहता है जो आईसीसी को हाईली क्रिटिसाइज करता है। और आज के डेट में बात इतनी बढ़ चुकी है कि यूएस अपने पार्लियामेंट में एक बिल भी इंट्रोड्यूस करता है जिसके तहत वो कोशिश करता है कि आईसीसी के ऊपर सैंक्शंस लगाया जाए। क्या है ये पूरा मामला, हम इसको समझते हैं और साथ में हम ये भी जानेंगे कि किस तरीके से यूएस आईसीसी के ऊपर सैंक्शंस लगा सकता है। इस बीच एज एन इंडियन हमारे लिए बेहद जरूरी होता है कि भले हम इसराइल को सपोर्ट करें या पैलेस्टीन को सपोर्ट करें, लेकिन एक बहुत ही बेयर मिनिमम होमवर्क हम कर सकते हैं, वो ये है कि एटलीस्ट इन सारे मुद्दों को हम खुद से पढ़ें और बहुत ही न्यूट्रल पॉइंट ऑफ व्यू से पढ़ें ताकि हमें ये एग्जैक्टली समझ में आए कि किस तरीके से ये पूरा घटना घट रहा। पिछले महीने के 20 तारीख को आईसीसी ने बेंजामिन नेतन्याहू साथ में Yoav Gallant और उसके बाद तीन हमास के लीडर्स के खिलाफ अरेस्ट वारंट इशू करता है और उसके बाद बढ़ चढ़कर सारे देश जो यूएस के अलाइज है वो आईसीसी को क्रिटिसाइज करता है और नेतन्याहू को सपोर्ट करता है। और उसके बाद अगर आप वेस्टर्न मीडियाज को पढ़ेंगे तो वो कुछ इस तरीके से नेतन्याहू को सपोर्ट कर रहे हैं, जहां पे वो बढ़ चढ़कर ये दिखा रहे हैं कि जिस तरीके से बॉम्बिंग किया जा रहा है गजा में वो एक वॉर के कैटेगरी में आता है। कहने का मतलब है कि वो लोग ये डिक्लेयर कर ही चुके हैं कि इसराइल वॉर में है। एक बात का ध्यान रखा जाए वो ये है कि जब भी वॉर वर्ड हम यूज करते हैं तो वॉर तभी होता है जब सामने वाला देश भी आपके इतना केपेबल हो और उसके पास जो वेपन्स हो या जो फायर पावर हो वो ऑलमोस्ट आपके इतना ही इक्विवेलेंट हो। लेकिन जो फिलहाल सिचुएशन हो रखा है गजा में वो कुछ इस तरीके से है कि वहां के जो कॉमन सिविलियंस है वो टेंट में रह रहे हैं और उसके बावजूद इनडिस्क्रिमिनेट तरीके से इसराइल अभी भी उनके ऊपर अटैक कर रहा और हर अटैक के बाद ये जस्टिफाई कर रहा कि उनका जो अटैक था वो बहुत ही टारगेटेड तरीके से अटैक था और उनके पास इंफॉर्मेशन था कि उन सब एरियाज में हमास का टेररिस्ट छुपे हुए हैं। अगर हम आज की डेट की बात करें तो लगभग चालीस हजार से भी अधिक कॉमन सिविलियंस मारे जा चुके हैं गजा में, जिसमें अप्रॉक्सीमेटली 70 से लेकर 75% जो लोग मारे गए हैं वो या तो बच्चे हैं या तो औरत हैं। इनफैक्ट अगर आप वॉर की बात करें तो वॉर में भी कुछ नियम कानून को फॉलो किया जाता है। आप उसी के ऊपर अटैक करते हैं जो उस देश के डिफेंस फोर्सेस होते हैं, ना कि बच्चों या औरतों के ऊपर। जैसा कि भारत के पार्लियामेंट में दो हाउसेस होते हैं, एक होता है लोकसभा, दूसरा होता है राज्यसभा। लोकसभा हमारा लोअर हाउस होता है और राज्यसभा हमारा अपर हाउस होता है। वैसे ही यूएस में हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव होता है लोकसभा, जहां पे एक बिल को इंट्रोड्यूस किया जाता है और वो बिल पास भी हो जाता है, जिस बिल में आईसीसी के ऊपर सैंक्शंस लगाने की बात की जाती है। ध्यान रखा जाए कि अभी भी ये बिल है, एक्ट नहीं हुआ है। ये एक्ट तभी होगा जब यूएस के अपर हाउस यानी कि जब वो सेनेट में बिल पास हो जाएगा।
यहाँ पे अगर आप बहुत ही ऑनेस्टली बात करें तो ये बिल पास हो या पास ना हो, ये एक बहुत ही अलग बात है, लेकिन जिस तरीके से यूएस इस ह्यूमन राइट वायलेशंस को सपोर्ट कर रहा है या इनफैक्ट अपने पार्लियामेंट के थ्रू एक बिल पास करवा रहा, जहां पे वो पब्लिकली कुछ इस तरीके से इमेज प्रेजेंट करना चाहता है कि उसने प्रॉपर नियम कानून को फॉलो करके एक बिल को एक्ट में कन्वर्ट किया। तो एज एन इंडियन हमें इन सब चीजों को काफी बारीक तरीके से ऑब्जर्व करना चाहिए और हमें देखना चाहिए कि किस तरीके से यूएस अपने ही बातों से पलटता रहता है। उसके बाद अगर बात किया जाए तो यूएस में प्राइमरीली दो ही पॉलिटिकल पार्टी है, एक है रिपब्लिकन, दूसरा है डेमोक्रेट। जो बाइडन जिस पॉलिटिकल पार्टी को रिप्रेजेंट करते हैं वो है डेमोक्रेट, और ये सैंक्शन वाली जो बिल को इंट्रोड्यूस किया गया है वो है रिपब्लिकन। तो कहने का मतलब है कि वो पार्टी इस बिल को इंट्रोड्यूस कर रहे हैं जो ऑपोजिशन में बैठे हुए हैं, और ये बिल इनफैक्ट पास भी हो जाता है। तो यहां से भी हमें एक चीज समझ में आता है कि यूएस के पार्लियामेंट में किस तरीके से जो इजरायली लॉबीज है उनका कंट्रोल है। किसी भी चीज को अगर आप पार्लियामेंट के थ्रू अगर पास करवाते हैं तो वो एक काफी एक पॉजिटिव साइन होता है, या एटलीस्ट उसको आप बहुत ही पॉजिटिव साइन की तरह आप उसको यूज कर सकते हैं। अब एक बहुत ही बेसिक सवाल दिमाग में आ सकता है कि एग्जैक्टली किस तरीके से आईसीसी के ऊपर सैंक्शंस लगाया जा सकता है। जैसे कि हर ऑर्गेनाइजेशन में लोग काम करते हैं, तो यहाँ पे यूएस जो सैंक्शन लगा सकता है वो कुछ इस तरीके से लगा सकता है कि जो आईसीसी के जो मेंबर्स होंगे उनका जो वीजा होगा या उनके जो प्रॉपर्टीज होंगे यूएस में उसके ऊपर किसी तरीके का रिस्ट्रिक्शन लगाया जाए, या तो कोई ऐसे मेंबर होंगे जो यूएस ट्रैवल करना चाहते होंगे उनके वीजा या उनके ट्रैवल डॉक्यूमेंट को वो परमिट ना करे। तो किसी ना किसी तरीके से कोई ना कोई उपाय निकाला जाएगा जिस उपाय के तहत आईसीसी के मेंबर्स के ऊपर रिस्ट्रिक्शंस लगाया जाएगा। वहीं अगर हम बात करें यूएस के अपर हाउस यानी कि सेनेट में एक मेंबर ऑफ पार्लियामेंट है जिनका नाम जॉन फीटरमैन है, जो पेंसिल्वेनिया को रिप्रेजेंट करते हैं, उनका यह कहना है कि जिस तरीके से इसराइल के ऊपर या इनफैक्ट बेंजामिन नेतन्याहू के खिलाफ अरेस्ट वारंट को इशू किया गया है ये कंप्लीट तरीके से ट्रैश है। तो कहने का मतलब है कि अगर आप शब्दों के ऊपर ध्यान देंगे तो आपको समझ में आएगा कि ना कि सिर्फ उनके लोअर हाउस बल्कि अपर हाउस या इनफैक्ट हम कह लें कि ऑलमोस्ट 90 से लेकर 95% जो एमपीज हैं वो सपोर्ट कर रहे हैं इसराइल को या इनफैक्ट बेंजामिन नेतन्याहू को। वहीं पे अगर हम बात करें internationalcriminalcourt के बारे में तो अगर आप इनका वेबसाइट को पढ़ेंगे तो पढ़ के काफी आपको अच्छा लगेगा, लेकिन जो ग्राउंड रियलिटी है वो ये है कि आईसीसी उन्हीं सब देशों के सामने काफी मजबूती से खड़ा रहता है जो देश खुद में काफी कमजोर हैं। लेकिन अगर सामने वाला देश यूएस हो या वो एक न्यूक्लियर पावर देश हो या इनफैक्ट हम कह लें कि अगर वो यूएस अलाइज हो तो आईसीसी हो गया, चाहे यूनाइटेड नेशंस हो गए या उनके और भी अलग-अलग डिपार्टमेंट्स हो गए, वो सारे के सारे इनके सामने घुटने टेक के खड़े होते हैं। वहीं अगर बात किया जाए तो अप्रैल के महीने में यूएस बढ़ चढ़कर इजरायली डिफेंस फोर्सेस का एक यूनिट है जिसका नाम नेत्जा यहूदा है, इसके ऊपर सैंक्शंस लगाने की बातें कर रहा था, क्योंकि नेत्जा यहूदा के खिलाफ बहुत सारे ऐसे एविडेंसेस है जहां से ये मालूम पड़ता है कि ये यूनिट जानबूझ के ह्यूमन राइट्स का वायलेशन किया है। लेकिन जैसे ही यूएस ये कहता है कि वो नेत्जा यहूदा के ऊपर सैंक्शंस लगाएगा, वैसे ही बेंजामिन नेतन्याहू काफी शार्प तरीके से अटैक करते हैं यूएस के ऊपर। और अप्रैल से लेके अब तक ये जो सारे मुद्दे हैं वो कहां दब गए किसी को नहीं पता। थोड़ा सा मैं एक एलिमेंट्री आइडिया दे दूं आप लोगों को नेत्जा यहूदा के बारे में, तो इसको 1999 में सेटअप किया गया था और इस यूनिट में सिर्फ और सिर्फ अल्ट्रा ऑर्थोडॉक्स जूइश ही रिप्रेजेंट करते हैं। और अगर आपको किसी भी तरीके से ये लग रहा कि सिर्फ नुकसान गजा में या सिर्फ पैलेस्टीन को हो रहा, तो आपका ये ख्याल अपने आप में बेहद गलत है। अगर कहीं पे भी वॉर होता है और अगर कोई भी देश वॉर में जाता है तो उस देश के भी जो कॉमन सिविलियंस होते हैं वो भी काफी हाईली ट्रॉमेटाइज होते हैं और कहीं ना कहीं उन सब जो कॉमन सिविलियंस होते हैं उनको भी भरपाई करना होता है। क्योंकि सिचुएशन इतना ज्यादा खराब हो रखा है, इसलिए जो कॉमन सिविलियंस है इसराइल के वो भी अपने डेली शेड्यूल को फॉलो नहीं कर पा रहे हैं और हर दिन कोई ना कोई वहां के जो कॉमन सिविलियंस है उनकी जान जा रही है, क्योंकि उनके लिए कंपलसरी होता है कि वो इजरायली डिफेंस फोर्सेस में अपने सर्विसेज को दें। और उसके बाद बहुत सारे ऐसे एविडेंसेस है जहां पे नेतन्याहू के पास एक मौका था जहां पे वो हमास के साथ बातचीत करके इस वॉर को रोक सकते थे। ठीक सात अक्टूबर के पहले जो नेतन्याहू का इमेज था इसराइल में वो काफी नेगेटिव हो चुका था और इनके खिलाफ बढ़ चढ़कर प्रोटेस्ट हो रहे थे। लेकिन इस वॉर को जिस तरीके से यूएस फंड किया या जिस तरीके से यूएस अभी भी फंड कर रहा, जितना जिम्मेदार बेंजामिन नेतन्याहू है उतना ही जिम्मेदार यूएस भी है। तो इन सारे इवेंट्स को पढ़ के हमें एक चीज तो समझ में आता है कि कितनी बार वॉर जबरदस्ती का लड़ा जाता है, जहां पे जो लीडर्स होते हैं वो अपने खोए हुए ग्राउंड को दोबारा रीगेन करना चाहते हैं। I hope that you like the video. अगर फिर भी मुझसे कहीं कोई कमी या कहीं कोई गलती हो गई तो मैं माफी चाहूंगा। मैं चाहूंगा कि आप मुझे ईमेल करके बताएं। See you in the next video. Have a wonderful day. Thank you. Take care. Good bye.